Welcome to my student, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। Total derivative का कॉन्सेप्ट बताया जाएगा, तो लगे रहिएगा हमारे चैनल में। वेलकम टू माय स्टूडेंट, आपको हम बताने वाले हैं Partial derivative का Chain rule। तो Chain rule का कॉन्सेप्ट क्या होता है इसको हम बताएंगे और इस क्वेश्चन से आपको पूरा basic concept बता देंगे। तो जैसा कि इस क्वेश्चन में जो है वो z जो है वो फंक्शन किसका है, uv का है। ध्यान दीजिएगा, इससे आपको Chain rule भी आ जाएगा। U जो फंक्शन है, u जो फंक्शन है वो r और थीटा का है, v जो फंक्शन है वो r कामा थीटा का है। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें जो z है, z को हमें r के रिस्पेक्ट में जैसे डेरिवेटिव करना है तो हम लिखेंगे z del z by del r। तो z फंक्शन uv का दिखा रहा है, तो सबसे पहले आप लिखेंगे del z by del u plus लगा दीजिए और del z by del v लिख देंगे। Z को हम r के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव कर रहे हैं, z जो फंक्शन है वो uv का है, तो सबसे पहले z को हम u के रिस्पेक्ट में, फिर z को v के रिस्पेक्ट में कर देंगे। अब u को हम किसके रिस्पेक्ट में करने वाले हैं, r के रिस्पेक्ट में करने वाले हैं, तो del u by del r हो जाएगा और ये del v by del r हो जाएगा। अब यहाँ पर आप del z by del u का मान पुट कर दीजिए यहाँ से, तो del z by del u का मान पुट करेंगे कितना आ जाएगा, टू you आएगा और यहाँ पर v कांस्टेंट हो जाएगा। V कांस्टेंट होगा तो v जीरो हो जाएगा। Del u by del r का मान पुट करिए, r का डेरिवेटिव वन हो जाएगा, यहाँ क्या बचेगा, कॉस थीटा बचेगा। Del v by del r करिए, del z by del v करिए, तो z को जब हम v के रिस्पेक्ट में करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा और v का कितना हो जाएगा, टू we हो जाएगा। और v को जब हम r के रिस्पेक्ट में करेंगे तो r का क्या हो जाएगा, वन बचेगा और ये हो जाएगा साइन थीटा। तो अब हम यहाँ पर u का वही मान पुट करेंगे, u का मान क्या है, r cos theta, यहाँ टू टू पूरे में कॉमन है। U का मान क्या है, r cos theta, और एक cos पहले से लिखा हुआ है तो cos थीटा लिख देंगे। टू को कॉमन कर चुके हैं, v का मान कितना है, r sin theta, साइन पहले से है, साइन थीटा हो जाएगा। तो यहाँ पर cos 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 square r r r square हो जाएगा, टू बाहर है, r cos square theta r sine square theta. R को बाहर कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, टू आर, Cos square theta plus sine square theta. तो cos square plus sine square one हो जाएगा, क्या बचेगा, टू आर हो जाएगा। तो del z by del r निकल चुका है। तो इस बात का ध्यान रखेंगे, बच्चे लोग यहाँ पर गलती ये करते हैं कि यहाँ पर u और v के फॉर्म में ही ये छोड़ देते हैं, तो यहाँ पर आपका नंबर कट जाएगा। डेरिवेटिव किसके रिस्पेक्ट में किया गया है, r के रिस्पेक्ट में किया गया है। तो जब r के रिस्पेक्ट में किया गया है तो आंसर भी r के फॉर्म में आना चाहिए, इस बात का हम ध्यान रखेंगे। अब इसी क्वेश्चन में अगर हम थोड़ा सा बढ़ा देते हैं कि del z by del theta करना है, तो del z by del theta देखिएगा Chain rule से कैसे होगा, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल होने वाला है, जाइएगा नहीं, पूरे वीडियो को देखिएगा। जेड को हम थीटा के रिस्पेक्ट में अगर हम करेंगे तो जेड जो फंक्शन है वो किसका है, यू का है और वी का है। तो सबसे पहले हम डेल जेड बाई आराम से डेल यू लिखेंगे और del z by del v लिखेंगे। यू जेड को हम एक बार यू के रिस्पेक्ट में, जेड को एक बार वी के रिस्पेक्ट में कर देंगे। अब यू को किसके रिस्पेक्ट में करेंगे, थीटा के रिस्पेक्ट में, तो del u by del theta हो जाएगा। वी को किसके रिस्पेक्ट में कर देंगे, del v by del theta हो जाएगा। अब del z by del u आप यहाँ से उठाओगे, यू का डेरिवेटिव टू यू हो जाएगा, टू you, और del u by del theta, अब कास का डेरिवेटिव क्या होता है, माइनस साइन होता है, तो माइनस आर साइन थीटा हो जाएगा। Del z by del v कितना हो जाएगा, टू we, we का थीटा के रिस्पेक्ट में करेंगे तो थीटा साइन थीटा का क्या हो जाएगा, कास थीटा हो जाएगा, तो आर कास थीटा। इस पूरे में हम टू आर कॉमन कर लेंगे, टू आर कॉमन कर लेंगे, यू का मान पुट करेंगे, यू का मान क्या है, आर कास थीटा, तो r cos theta sine theta. और यहाँ पर वी का मान कितना है, आर साइन थीटा है, तो यहाँ पर आर साइन थीटा पुट कर देंगे कास थीटा। तो इसको जोड़ देंगे, टू टाइम्स हो जाएगा ये, तो दो दूनी चार, four r square sine theta cos theta, ये आपका आंसर हो गया। तो ये थीटा लिखा हुआ है, हम डेरिवेटिव थीटा के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, तो आंसर हमें थीटा के रिस्पेक्ट में लाना है। तो इस तरीके से मैंने आपको Partial derivative का Chain rule बताया। तो ये छोटे में दो नंबर में आता है, basic concept है, और इसी basic concept से होते हुए आपको बड़े में आप बड़ा क्वेश्चन भी लगा सकते हो। तो ये basic concept आपको ज़रूर सीखना है और इसका तीन चार बार लिख लिख के खूब प्रैक्टिस करिए, लिखते रहिए लिखते रहिए जब तक आ ना जाए। तो जैसा आप प्रैक्टिस करते रहोगे आपको ये चीज़ आता रहेगा। और फिर मिलते हैं अगले सवाल में।